हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग प्रश्नावली 5 H पे हैं और क्वेश्चन नंबर है 16। कह रहा है यदि x बराबर में यहाँ क्या दिया है साइन क्यूब टी बाई में root under cos two t तथा y बराबर में cos cube t बटा root under cos two t तो d y by d x ज्ञात कीजिए। तो हम देख रहे हैं कि ये प्राचलिक फलन के रूप में ही है, तो हमें करना क्या होगा, यहाँ पे देखिए यहाँ पे प्राचल आपका t है तो t के रेस्पेक्ट में दोनों को डिफ्रेंशिएट करेंगे और इससे जो आएगा और इससे जो आएगा इसके वाले में इससे भाग कर देंगे तो हमारा काम हो जाएगा। चलिए देखते हैं एक एक करके दोनों को। x equal to में क्या दिया है, यहाँ पर दिया है साइन क्यूब टी बाई में root under cos two t. तो ये u by we पे डिफ्रेंशिएट करना होगा ना, तो आपको u by we का फॉर्मूला तो याद होना चाहिए। U by we क्या होता है फॉर्मूला इसके लिए, डिफ्रेंशिएट करेंगे तो, तो नीचे we square आएगा, ऊपर u का डिफ्रेंसिएशन करेंगे, v को वैसे ही माइनस u को वैसे रख के v को डिफ्रेंशिएट किया जाता है, यही ना होता है। चलिए यहाँ पे करते हैं डिफ्रेंशिएटिंग विथ रेस्पेक्ट टू, किसके रेस्पेक्ट में, t के रेस्पेक्ट में। तो यहाँ हो जाएगा डी एक्स बाई में डी टी इक्वल टू में, ध्यान से देखिएगा थोड़ा लंबा होगा ये, नीचे वाले का स्क्वायर करेंगे तो root under cos two t का स्क्वायर। अच्छा इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हम लोग लिखेंगे differentiation of sine cube t किसके रिस्पेक्ट में, तो साइन टी के रिस्पेक्ट में। फिर आपके साइन टी का डिफ्रेंसिएशन हो जाएगा किसके रेस्पेक्ट में, साइन टी का डिफ्रेंसिएशन टी के रेस्पेक्ट में। तो u का डिफ्रेंसिएशन हो गया, v को वैसे ही रखेंगे root under cos two t, ठीक है, माइनस साइन क्यूब टी को अब की बार वैसे रखेंगे, u को वैसे रखना है, v को डिफ्रेंशिएट करना है, इसको डिफ्रेंशिएट करना है, तो differentiation of root under cos two t किसके रेस्पेक्ट में, तो cos टू टी के रेस्पेक्ट में। फिर root under cos sorry cos two t का डिफरेंशिएशन किसके रेस्पेक्ट में, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका टू टी के रेस्पेक्ट में। फिर टू टी का डिफरेंशिएशन किसके रेस्पेक्ट में, तो आपके टी के रेस्पेक्ट में। चलिए अब आगे सॉल्व करते हैं। तो डी एक्स बाई में डी टी इक्वल टू, देखिए यहाँ पे क्या होगा, पावर नीचे आएगा, पावर में से सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, three sine square t, sine का यहाँ कॉस हो जाएगा कॉस टी और इंटू में root under cos two t, ठीक है, माइनस यहाँ देखिए साइन क्यूब टी, यहाँ पे इसका क्या हो जाएगा one by two root under cos two t into cos का यहाँ माइनस साइन आ जाएगा, माइनस का साइन टू टी, ठीक है, और फिर आपका टू टी का टू हो जाएगा, और बाई में इस सबके बाई में क्या है आपका, यहाँ स्क्वायर से रूट हटेगा तो कॉस टू टी हो जाएगा। समझे ना बात को। अब देखिए इसके बाद यहाँ देखो ना, इस टू से इस टू को काट सकते हैं और फिर हम लोग एलसीएम लेते हैं, तो d x by d t equal to में देखो क्या होगा, ऊपर एलसीएम लेंगे और इसके फ्रैक्शन में यहाँ पर है आपका ये कॉस टू टी।
ठीक है, ध्यान से देखिएगा, यहाँ कुछ नहीं है तो नीचे वन डाल दो, वन और root under cos two t का एलसीएम हो जाएगा root under cos two t. ठीक है, अब ध्यान से देखिए, यहाँ इसमें डिवाइड करेंगे, ये जाके ऊपर मल्टीप्लाई करेगा तो रूट हट जाएगा ना इसके साथ, तो आ जाएगा आपका three sine square t cos t into में कॉस टू टी माइनस और ये माइनस प्लस हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा साइन क्यूब टी फिर इंटू में साइन टू टी। ठीक है, चलिए समझ गए, ये माइनस माइनस प्लस हो गया। अब देखिए इसके बाद क्या होगा, यहाँ पर डी एक्स बाई में डी टी, आप यहाँ कॉस टू टी का फॉर्मूला और यहाँ साइन टू टी का फॉर्मूला पुट कर दो, तो क्या करेंगे, तो हम अब यहाँ लिख सकते हैं three sine square t into cos t into में कॉस टू टी का फॉर्मूला यहाँ पे हम लोग साइन के फॉर्म में लिखेंगे, one minus two sine square t हो जाएगा। इसका फॉर्मूला होता है, तीन तीन फॉर्मूले हैं, तो ये भी इसका एक फॉर्मूला है। ठीक है, कॉस टू टी का one minus two sine square t. अच्छा यहाँ देखिए साइन क्यूब टी और साइन टू टी का हो जाएगा यहाँ पे two sine t cos t, समझ गए ना। और बाई में देखिए ये वाला इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो आपका आ जाएगा कॉस टू टी इंटू में root under cos two t हो जाएगा। चलिए अब आगे देखते हैं क्या हो जाएगा, d x by d t multiply करते हैं यहाँ पर three sine square t cos t minus six sine का power four t cos t plus यहाँ पे देखो टू साइन का पावर फोर टी और यहाँ पे कॉस टी और नीचे आपका क्या है cos two t root under cos two t. चलिए देखते हैं d x by d t equal to में क्या हो जाएगा, यहाँ ये सब्ट्रैक्ट हो जाएगा three sine square t cos t minus, यहाँ पे सब्ट्रैक्ट होगा तो माइनस का फोर हो जाएगा, माइनस सिक्स है यहाँ पे प्लस का टू है, दोनों एक ही जैसा है, तो माइनस फोर साइन का पावर फोर टी कॉस टी और बाई में आपका cos two t root under cos two t, ऐसे लिख सकते हैं। आगे अगले स्टेप में देखिए क्या करते हैं हम लोग, यहाँ पर एक काम करते हैं d x by d t ऊपर आप कॉमन करो, आप सिर्फ कॉमन करो साइन टी कॉस टी। आप कहोगे कि सर साइन स्क्वायर तक कॉमन हो सकता है, तो नहीं, उसको नहीं कॉमन करो, सिर्फ आप sine t cos t common करो। तो यहाँ पे देखो क्या बचेगा, यहाँ पे आपका थ्री साइन टी एक बच जाएगा और माइनस फोर यहाँ साइन क्यूब हो जाएगा, साइन क्यूब टी ठीक है, साइन क्यूब टी यहाँ हो जाएगा, और बाई में आपका cos two t into root under cos two t. तो यहाँ से d x by d t equal to में आ जाएगा आपका साइन टी कॉस टी, और ये फॉर्मूला होता है three sine t minus four sine cube t, sine three t का फॉर्मूला हो जाएगा, और बाई में आपका है cos cos two t into root under cos two t as equation first मानते हैं। अब दूसरे वाले को लेते हैं, तो सेकेंड वाला क्या है आपके पास, y इक्वल टू में देखो अब now y इक्वल टू में क्या था, cos क्यूब टी और बाई में root under cos two t. इसको भी u बाई we पे t के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो डिफ्रेंशिएट करते हैं। चलिए differentiating with respect to t, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे डी वाई बाई में डी टी क्या हो जाएगा, तो आप इसका स्क्वायर करोगे root under cos two t का स्क्वायर। अच्छा आप देखिए इस ऊपर वाले को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो differentiation of cos cube t किसके रेस्पेक्ट में, कॉस टी के रेस्पेक्ट में, फिर कॉस टी का डिफरेंशिएशन टी के रेस्पेक्ट में, इनटू में भी वैसे रहेगा यानी कि root under cos two t minus अब की बार कॉस क्यूब टी को वैसे रख के इसको डिफ्रेंशिएट करना है, तो differentiation of root under cos two t किसके रेस्पेक्ट में, कॉस टू टी के रेस्पेक्ट में, फिर कॉस टू टी का डिफरेंशिएशन किसके रेस्पेक्ट में, तो टू टी के रेस्पेक्ट में, फिर टू टी का डिफरेंशिएशन किसके रेस्पेक्ट में होगा, आपके टी के रेस्पेक्ट में। चलिए अब इसे सॉल्व करते हैं, तो d y by d t equal to में देखिए नीचे आपका क्या हो जाएगा, तो नीचे तो स्क्वायर से रूट हट जाएगा आपका, सिर्फ कॉस टू टी आ जाएगा, समझे ना, स्क्वायर से रूट आपका हट जाएगा। अब देखिए इसके बाद यहाँ पे पावर नीचे आएगा, पावर में से घटाएंगे तो थ्री कॉस स्क्वायर टी, और यहाँ कॉस का माइनस का साइन हो जाएगा, माइनस का साइन टी, और इनटू में ये आपका ऐसे ही रहेगा root under cos two t minus, यहाँ देखिए कॉस क्यूब टी, यहाँ देखिए रूट में है तो one by two root under cos two t, cos का यहाँ पे फिर माइनस का साइन टू टी और टू टी का टू हो जाएगा, यहाँ से टू से टू कट जाएगा। अब देखिए इसके बाद मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, यहाँ लिख सकते हैं कि डी वाई बाई में डी टी इक्वल टू में यहाँ कुछ नहीं है तो नीचे वन दे दो और इनका एलसीएम लेते हैं, तो ऊपर एलसीएम लेंगे और इसके नीचे भी यहाँ है क्या कॉस टू टी।
वन और इसका एलसीएम हो जाएगा root under cos two t, इसमें से डिवाइड करेंगे root under cos two t से जाके इंटू करेगा तो आपका रूट हट जाएगा, यानी ऊपर आ जाएगा यहाँ पे देखो क्या माइनस का three cos square t sine t sine t और यहाँ पर इंटू में कॉस टू टी। बात को समझे ना, इसको मैंने यहाँ लिख दिया और इस इससे जब आप देख लो एलसीएम लोगे तो यहाँ इसमें इससे भाग करेंगे तो root under cos two t बचेगा, और root under cos two t इससे जाकर मल्टीप्लाई करें तो रूट हट गया, माइनस और यहाँ भी माइनस है तो प्लस कर देते हैं। यहाँ पर क्या होगा कॉस क्यूब टी इंटू में साइन टू टी, यही ना है आपके पास और कुछ तो है नहीं। चलिए अब इसके बाद देखिए ये वाला तो इसके साथ मल्टीप्लाई कर जाएगा तो d y by d t equal to में यहाँ कॉस टू टी और साइन टू टी का फॉर्मूला लगाते हैं, तो आपकी बार यहाँ पे हम लोग कॉस के फॉर्म में रखेंगे तो minus three cos square t sine t, cos के फॉर्म में इसका फॉर्मूला इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि यहाँ पे भी देखो कॉस में ही, तो यहाँ पे लिख देंगे इसका formula two cos square t minus का वन, ठीक है, two cos square t minus का वन और प्लस में कॉस क्यूब टी और इस साइन टू टी का formula two sine t into में कॉस टी, ठीक है, और नीचे आपका क्या हो जाएगा तो ये इससे मल्टीप्लाई करेगा तो हो जाएगा cos two t root under cos two t, समझे ना। चलिए अब यहाँ पे हम लोग सिंप्लीफाई करते हैं तो d y by d t equal to में देखिए यहाँ मल्टीप्लाई करोगे तो सिक्स हो जाएगा माइनस का, माइनस का सिक्स कॉस का पावर फोर टी, कॉस का पावर फोर टी और इंटू में आपका साइन टी, ठीक है। अच्छा और minus minus plus three cos square t sine t plus यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका टू कॉस का पावर फोर टी इंटू में साइन टी और बाई में है आपके पास कॉस टू टी इंटू में root under cos two t. ध्यान से देखिएगा आप इसके बाद यहाँ से हो जाएगा आपका d y by d t equal to में देखो ये माइनस का ये प्लस का सब्ट्रैक्ट करेंगे तो माइनस का फोर हो जाएगा, माइनस का फोर कॉस का पावर फोर टी इंटू में साइन टी और प्लस में थ्री कॉस का कॉस स्क्वायर टी इंटू में साइन टी और बाई में आपका जो है यहाँ पे cos two t root under cos two t, यही ना होगा। चलिए आगे सॉल्व करते हैं। तो आप देखो यहाँ पे d y by d t equal to में आप यहाँ से कॉमन करो माइनस का साइन टी कॉस टी, ध्यान से देखो तो यहाँ पे क्या हो जाएगा minus four cos, sorry minus four मैंने कॉमन ले लिया है ना, फोर कॉस क्यूब टी, एक ही कॉस निकाला है यहाँ से और साइन निकाला है तो कॉस क्यूब बचेगा और माइनस तो कॉमन हो ही चुका है, यहाँ साइन चेंज हो जाएगा थ्री, यहाँ पर देखिए एक कॉस निकाला एक साइन निकाला तो एक कॉस बचेगा। अब आप कह रहे हो कि सर एक और कॉस यहाँ कॉमन हो सकता है, लेकिन एक्चुअल में ये फॉर्मूला होता है कॉस थ्री टी का, इसलिए मैंने इसको ऐसे रखा है। बाई में आपका कॉस टू टी इंटू में root under cos two t, तो यहाँ से d y by d t equal to आ गया माइनस का साइन टी कॉस टी, और ये हो जाएगा आपका कॉस थ्री टी का फॉर्मूला, और बटा में आपका क्या है कॉस टू टी इंटू में root under cos two t. ये समीकरण दो हो गया। समीकरण दो में समीकरण एक से भाग कर देते हैं, लिखेंगे समीकरण दो में समीकरण एक से भाग देने पर, क्योंकि हमें d y by d x निकालना है ना जी, चलिए देखते हैं भाग देने पर क्या होता है। तो यहाँ हो जाएगा d y by d t और इसके बटा में हो जाएगा आपका डी एक्स बटा में डी टी, जो ऊपर हम लोग निकाले थे। तो d y by d t का वैल्यू ये रहा माइनस का sine t cos t into में कॉस थ्री टी और बाई में आपका यहाँ पे है cos two t root under cos two t और बाई में d x by d t के वैल्यू, तो d x by d t हम लोग ऊपर निकाले थे यहाँ पे इक्वेशन फर्स्ट ये है ना, चलिए इसको लिख देते हैं। तो क्या था आपका साइन टी कॉस टी और फिर यहाँ पे साइन थ्री टी और बटा में cos two t root under cos two t, ये पूरा का पूरा ये कट जाएगा, देख रहे हैं ना। और अब देखिए यहाँ साइन टी और कॉस टी दोनों ये ऐसे कट जाएंगे। अब इधर भी देखो क्या कटेगा, डी टी से डी टी कट जाएगा, तो यहाँ d y by d x equal to में ऊपर माइनस है और यहाँ कॉस थ्री टी बचा और नीचे आपका यहाँ साइन थ्री टी बचा। तो फाइनली यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं कि d y by d x equal to में माइनस का कॉस थ्री टी बटा साइन थ्री टी क्या हो जाएगा कॉट थ्री टी, ये आपका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन। यहाँ पर देखिए x और y के वैल्यू दिए हुए हैं, यहाँ पर t आपका देख रहे हैं ना, अब t इसमें आपका क्या है पैरामीटर है, प्राचल है, और हमें d y by d x minus y by x proof करना है। तो देखिए यहाँ x इक्वल टू क्या है root under a to the power sine inverse x. चलिए अब इसे पहले एक एक करके दोनों को डिफ्रेंशिएट करेंगे, पहले इसे ही डिफ्रेंशिएट करते हैं with respect to sine inverse t है ना यहाँ टी, तो टी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, यहाँ हो जाएगा d x by d t equal to में पहले डिफ्रेंशिएशन होगा रूट वाले का, sine inverse root under a का पावर साइन इनवर्स टी है, किसके रेस्पेक्ट में होगा तो ए साइन इनवर्स टी के रिस्पेक्ट में, ए पावर में साइन इनवर्स टी के रिस्पेक्ट में, और फिर ए का पावर साइन इनवर्स टी का डिफरेंशिएशन किसके रिस्पेक्ट में, तो आपके ये हो जाएगा साइन इनवर्स टी के रिस्पेक्ट में, और फिर साइन इनवर्स टी का डिफरेंशिएशन किसके रिस्पेक्ट में हो जाएगा आपके, टी के रिस्पेक्ट में। तो यहाँ से डी एक्स बटा में डी टी क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखो रूट में है तो one by two root under a sine inverse power में ए का पावर क्या है साइन इनवर्स टी, ठीक है, one by two root x के फॉर्म में हो जाएगा ना, रूट एक्स का डिफरेंशिएशन पता है। अच्छा a to the power sine inverse t है तो इसका क्या हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा a to the power sine inverse t log a into sine inverse t का one by root under one minus t square. तो सिंप्लीफाई कर लेते हैं थोड़ा सा और, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि d x by d t equal to में, ध्यान से देखिएगा यहाँ पर हम लोग एक काम करते हैं, यहाँ देखिए ये रूट में है और ये रूट में यहाँ पे नहीं है, देख रहे हैं ना, तो आप इसको इससे काटोगे ना तो यहाँ रूट में आ जाएगा root under a to the power sine inverse t, ये हो जाएगा। अब आप कहोगे कि सर ये कैसे आया, देखो आप इसी को दो बार मल्टीप्लाई करोगे तो ये नहीं आ जाएगा, आएगा ना, तो इसे चाहते तो आप root under a sine inverse t का होल स्क्वायर नहीं कर सकते थे, रूट में देकर फिर स्क्वायर देते तो एक बार इससे नहीं कर देते तो यही ना बचता आपका। चलिए तो मैंने डायरेक्ट काट दिया। चलिए अब क्या हो जाएगा आपका, तो ये जो आप देख रहे हैं root under root under a का पावर साइन इनवर्स टी, ये किसका वैल्यू है, तो ये वैल्यू है आपके एक्स का, ऊपर क्वेश्चन में एक्स का ही ना वैल्यू ये है, देख लीजिए एक्स का ही वैल्यू है ये, तो एक्स रख देते हैं। और यहाँ पर यहाँ पर देखिए ये लॉग ए बच गया और बाई में क्या बचा टू, और यहाँ पे root under one minus t square. आप इसे इक्वेशन फर्स्ट ले लो, ठीक है। अब देखिए इसके बाद नाउ y इक्वल टू क्या था, तो y इक्वल टू था आपके पास root under a to the power cos inverse t, यही ना था जी, देख लीजिए यही था यहाँ पे। चलिए अब इसके बाद हम लोग इसे भी डिफ्रेंशिएट करते हैं, differentiating with respect to t, तो यहाँ से आपका d y by d t हो जाएगा। चलिए डिफ्रेंसिएशन करते हैं, इसका डिफ्रेंसिएशन होगा पहले रूट का, तो रूट अंडर क्या है a to the power cos inverse t किसके रेस्पेक्ट में होगा, तो a to the power cos inverse t के रेस्पेक्ट में, और फिर आपका a to the power cos inverse t का डिफरेंशिएशन कॉस इनवर्स टी के रेस्पेक्ट में, फिर उसके बाद कॉस इनवर्स टी का डिफरेंशिएशन किसके रेस्पेक्ट में आपका हो जाएगा टी के रेस्पेक्ट में, समझे ना। अब इसके बाद देखो D y by d t equal to में देखिए रूट में है तो one by two root under a का पावर कॉस इनवर्स टी हो जाएगा इंटू ये देखिए a to the power cos inverse t की बात करें तो a to the power x का formula a to the power x log a जानते हैं ना, तो क्या हो जाएगा a to the power cos inverse t into log a, और यहाँ पर देखिए इसका क्या हो जाएगा कॉस इनवर्स टी का minus one by root under one minus t square, यही ना हो जाएगा। अब देखिए इसके बाद इसको भी इससे काटोगे तो यहाँ आ जाएगा root under a cos inverse t, a का power cos inverse t, root under a का पावर कॉस इनवर्स टी। तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं d y by d t equal to में ये देखो ये किसका वैल्यू है, वाई का ही ना था, तो वाई और लॉग ए ऊपर बच गया और यहाँ माइनस है तो माइनस मैं बाहर लगा देता हूँ, और बाई में आपका क्या हो जाएगा टू और ये root under one minus t square, ये आपका इक्वेशन सेकेंड हो गया है ना। तो अब समीकरण दो में समीकरण एक से भाग कर देते हैं, लिखेंगे कि समीकरण दो में समीकरण एक से समीकरण एक से भाग देने पर भाग देते हैं तो क्या हो जाएगा d y by d t और बाई में डी एक्स बाई में डी टी इक्वल टू में आप देखो d y by d t का वैल्यू ये रहा माइनस का वाई लॉग ए और बाई में two root under one minus t square, यही ना है। अच्छा, और d x by d t का वैल्यू ये रहा, इसको हम लोग लिख देते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका एक्स लॉग ए बाई में two root under one minus t square. तो देखो ना ये पूरा पूरा ये कट जाएगा, माइनस वाई ऊपर बचेगा और नीचे एक्स बचेगा, और यहाँ डी टी से डी टी काट दो तो यहाँ से आपका d y by d x जो आ गया वह क्या आ गया माइनस का वाई बाई एक्स, यही ना हमें दिखाना था। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 देखिए, यहाँ एक्स इक्वल टू में यहाँ दिया है और वाई इक्वल टू में यहाँ देखिए एक्स आपका पैरामीटर है, यहाँ पे देख रहे हैं ना जी। चलिए तो हमें क्या करना है, d y by d x इतना प्रूव करके दिखाना है। चलिए देखते हैं एक्स इक्वल टू में यहाँ प्राचल क्या है थीटा, तो थीटा के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना होगा, a sine two theta into one plus cos two theta, a यहाँ कांस्टेंट है, इसे you into we पे डिफ्रेंशिएट यहाँ करना होगा इन दोनों का। तो चलिए डिफ्रेंशिएट करते हैं विथ रेस्पेक्ट टू थीटा, तो यहाँ क्या हो जाएगा d x by d theta equal to में you by we पे, ए कांस्टेंट है बाहर रखते हैं, साइन का डिफ्रेंसिएशन कॉस और टू थीटा का टू इंटू में आपका one plus cos two theta, ठीक है, प्लस साइन टू थीटा को वैसे ही रख देते हैं और one plus cos two theta का डिफ्रेंसिएशन तो वन का जीरो और कॉस का माइनस साइन हो जाएगा, माइनस साइन टू थीटा और टू थीटा का टू, यही ना हो जाएगा आपका। चलिए you into we पे डिफ्रेंशिएट हो गया, तो यहाँ d x by d theta equal to में आ जाएगा ए इंटू में, यहाँ देखिए इससे आप मल्टीप्लाई करोगे तो two Cos two theta plus two cos square two theta और माइनस यहाँ पे क्या आ जाएगा two sine square two theta. ठीक है, अब यहाँ से d x by d theta equal to में हो जाएगा ए। यहाँ पर देखिए आप टू कॉमन कर लो सब में से, टू कॉमन करोगे तो क्या हो जाएगा कॉस टू थीटा प्लस यहाँ पर हो जाएगा आपका cos square two theta minus का साइन स्क्वायर टू थीटा। हम लोग एक फॉर्मूला जानते हैं कि cos two A equal to होता है cos square A minus sine square A. आप देखो जो यहाँ एंगल रह रहा है ना उसी का यहाँ डबल हो जा रहा है। तो अगर आप यहाँ पे देखो यहाँ पे तो cos square two A minus sine square two A इसी फॉर्म पे दिख रहा है, तो हम लोग लिख सकते हैं d x by d theta equal to में टू ए, इसके जगह पे क्या आ जाएगा आपका यहाँ कॉस फोर थीटा हो जाएगा, जो यहाँ एंगल होगा इसका डबल कर देंगे, और यहाँ पे कॉस टू थीटा। हम लोग यहाँ cos C plus cos D का फॉर्मूला लगाते हैं, तो फॉर्मूला हम लोग जानते हैं cos C plus cos D का, यहाँ लगाओगे आप फॉर्मूला, यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ cos C plus cos D का क्या होता है, यहाँ पे मैं फॉर्मूला घेर के लिख देता हूँ, क्या होता है two cos C plus D by two into में cos C minus D by two, ये फॉर्मूला होता है। तो देखो क्या हो जाएगा टू इंटू में cos four theta plus two theta by two into में cos four theta minus two theta by two. चलिए आगे सॉल्व करते हैं यहाँ से, तो क्या हो जाएगा d x by d theta equal to में हो जाएगा फोर ए, यहाँ देखो ऐड करेंगे तो सिक्स थीटा और दो से डिवाइड होगा तो थ्री थीटा हो जाएगा, यानी कॉस थ्री थीटा, यहाँ सब्ट्रैक्ट करेंगे टू थीटा, टू से डिवाइड होगा तो थीटा बच जाएगा, यानी कि कॉस थीटा। इसे समीकरण एक मान लेते हैं। अब देखिए, अब देखते हैं नाउ हमारे पास y इक्वल टू क्या था, y इक्वल टू था आपके पास b cos two theta into में one minus cos two theta. Same यही यहाँ पे डिफ्रेंशिएट करना होगा u इंटू we पे, चलिए डिफ्रेंशिएट करते हैं विथ रेस्पेक्ट टू थीटा। तो क्या हो जाएगा यहाँ से d y by d theta equal to b, यहाँ कौन सेट है बाहर रखते हैं, इसको u इंटू we पे डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो कॉस का माइनस का साइन और टू थीटा का टू, फिर इंटू में आपका one minus cos two theta ऐसे ही रहेगा, फिर आप प्लस देकर कॉस टू थीटा को वैसे ही रख के आपकी बार इसका डिफ्रेंसिएशन, तो वन का जीरो और कॉस टू थीटा का माइनस का साइन टू थीटा होता है, और ये माइनस है तो प्लस का हो जाएगा साइन टू थीटा, तो और इंटू में टू थीटा का टू, समझ गए ना। आगे चलिए सिंप्लीफाई करते हैं, तो यहाँ से हो जाएगा आपका d y by d theta equal to में यहाँ पर क्या हो जाएगा बी इंटू में यहाँ पे देखिए क्या है, इसको मल्टीप्लाई करते हैं, माइनस का टू साइन टू थीटा फिर plus two sine two theta cos two theta, फिर यहाँ पर देखो प्लस का two sine two theta cos two theta. अब इसको ऐड कर लेंगे, दोनों सेम है। D y by d theta equal to में बी इंटू इन दोनों को ऐड करेंगे तो फोर हो जाएगा ना, four sine two theta into cos two theta minus का टू साइन टू थीटा। चलिए आगे सॉल्व करते हैं। यहाँ से पहले टू कॉमन कर लेते हैं, तो टू कॉमन करोगे तो यहाँ से d y by d theta equal to में हो जाएगा टू बी ब्रैकेट में हो जाएगा two sine two theta cos two theta minus का साइन टू थीटा। चलिए अब देखिए इसके बाद हम लोग एक फार्मूला क्लास इलेवेंथ में पढ़े हुए हैं कि sine two A equal to होता है two sine A into cos A. तो देखिए ये टू साइन ए के जगह पे टू थीटा है, two sine A cos A के फॉर्म में है, तो ये साइन टू ए यानी इसके एंगल का डबल कर देंगे। यहाँ ए है तो यहाँ टू ए हो रहा है, यहाँ टू थीटा है तो फोर थीटा हो जाएगा, यानी कि d y by d theta equal to में आ जाएगा two b into sine four theta minus का साइन टू थीटा। अब यहाँ sine C minus sine D का फॉर्मूला लगाएंगे, हम लोग इलेवेंथ में पढ़े हुए हैं कि sine C minus sine D equal to में होता है two sine C minus D by two into में cos C plus D by two. तो इसी को हम लोग यहाँ पे अप्लाई करेंगे। यहाँ पे d y by d theta equal to हो जाएगा टू बी इंटू में टू क्या आ जाएगा sine four theta minus two theta by two into cos four theta plus two theta by two. चलिए आगे इसे सॉल्व करते हैं, देखते हैं क्या आता है। तो यहाँ से ये आपका d y by d theta equal to में हो जाएगा फोर बी टू टू जा फोर, और यहाँ पे क्या आ जाएगा साइन, देखिए क्या हो जाएगा फोर थीटा में से टू थीटा गया टू थीटा, और टू से डिवाइड होगा तो थीटा बच जाएगा। यहाँ पे इसको ऐड करेंगे तो सिक्स थीटा, टू से डिवाइड होगा तो three theta, cos three theta. इसे इस इक्वेशन सेकंड मान लेते हैं। तो समीकरण दो में, समीकरण दो में समीकरण एक से भाग कर देते हैं, समीकरण एक से भाग देने पर, चलिए भाग देते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ हो जाएगा d y by d theta और बाई में d x by d theta equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पे है आपका four b sine theta cos three theta. और इक्वेशन फर्स्ट में क्या था, इक्वेशन फर्स्ट में देखिए क्या था, four a cos three theta cos theta, ठीक है, four a cos three theta cos theta, तो कॉस थ्री थीटा से कॉस थ्री थीटा, फोर से फोर गया, यहाँ डी थीटा से डी थीटा काट देंगे। यहाँ से d y by d x जो हमें प्रूव करना था देखो आ जाएगा b by a sine theta बट्टा कॉस थीटा टेन थीटा हो जाएगा। यही ना हमें प्रूव करके दिखाना था। चलिए तो अब नेक्स्ट वीडियो में आए क्वेश्चन को देखेंगे। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है path finder classes Chhapra, Path finder classes Chhapra. दूसरा है आपके पास भारती भवन रविकांत सर, भारती भवन रविकांत सर, रविकांत सर। और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे। इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in और यहाँ पर जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक पे जाके पाथ फाइंडर क्लासेस Chapra को लाइक एंड फॉलो करना नहीं भूलेंगे। Thanks for watching the video.